हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है EAGLE IAS the STUDY ZONE में। साथियों, आज के चर्चा का विषय है SARVAODAYA YOJNA और भूदान मूवमेंट। चूँकि ये दोनों घटनाएं परस्पर सहयोगी घटनाएं हैं और इनका आपसी संबंध है, तो आज इन दोनों का हम जो है एक साथ चर्चा करेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। SARVAODAYA YOJNA जो है 1950 में प्रस्तुत किया गया था। हालांकि इससे पूर्व कई बुद्धिजीवियों के द्वारा कई योजनाएं प्रस्तुत की गई थी, जिनका कार्य था भारत में आर्थिक नियोजन की नींव को मजबूत करना। 1944 से लेकर 1945 तक जो है बॉम्बे प्लान, गांधीवादी योजना और पीपल प्लान्स भी रखे गए थे। इन सब का लक्ष्य जो है कमोबेश एक ही था, अर्थात गांव की अर्थव्यवस्था को मजबूत करना, उद्योग के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता की प्राप्ति करना और कृषि के उत्पादन को बढ़ाना था। चलिए अब बात करेंगे सर्वोदय, SARVAODAYA YOJNA को लेकर। तो सबसे पहले जान लें कि सर्वोदया का जो सिद्धांत है वो गांधी जी के द्वारा दिया गया था, जिसका अर्थ है सबका उदय या अपलिफ्टमेंट फॉर ऑल या प्रोग्रेस फॉर ऑल। चलिए अब देख लेंगे कि SARVAODAYA YOJNA का प्रस्तुतिकरण कब किया गया। SARVAODAYA YOJNA के प्रस्तुतिकरण से पूर्व हम ये जान लें कि 1938 में हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस के द्वारा की गई थी, वहां जो है नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन किया गया था, जिसके कमान जो है पंडित नेहरू के हाथों में सौंपी गई थी। उन्हें भारत के विकास को लेकर रिपोर्ट सौंपना था। ये रिपोर्ट 1948 और 49 को कुछ हद तक बाहर आई थी और इसी रिपोर्ट से श्री लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी असंतुष्ट थे, तो उन्होंने जो है SARVAODAYA YOJNA को जनवरी 1950 के सामने, 1950 में सबके सामने रखा। इसका उद्देश्य वही था, अर्थात ये गांधीवादी विचारों से और विनोबा भावे जी के विचारों से प्रेरित थी और इसका उद्देश्य था कृषि का विकास करना, साथ में लघु और कुटीर उद्योग का विकास करना, भूमि सुधार करना और विदेशी तकनीकी के कम प्रयोग पर जो है जोर दिया गया था। चलिए अब बात करेंगे भूदान मूवमेंट को लेकर, लेकिन उससे पूर्व जो है सर्वोदया सम्मेलन को लेकर चर्चा करेंगे। प्रथम सर्वोदया सम्मेलन का आयोजन सेवाग्राम वर्धा में मार्च 1948 में आयोजित की गई थी। इस सम्मेलन में महात्मा गांधी के आगमन की भी बात थी, लेकिन उससे पूर्व ही उनकी मृत्यु हो गई थी। इसी सम्मेलन में विनोबा भावे जी के द्वारा सर्वोदया समाज का गठन किया गया था और साथ में सर्व सेवा संघ विधायिका, सभी विधायिका को लेकर सर्व सेवा संघ बनाने के बाद, सर्व सेवा संघ बनाने के बात पर भी जोर दिया गया था। साथ में प्रांतीय क्षेत्र में सर्वोदया मंडल के गठन के पर भी जोर दिया गया था। तत्कालीन समय में श्री शंकर राव देव को इसका मिनिस्ट्रियल चार्ज भी दे दिया गया था। इसी सर्वोदया सम्मेलन का तीसरा वार्षिक सम्मेलन जो है 1951 में शिवरामपल्ली हैदराबाद में आयोजित किया गया था और इस दौरान अर्थात 1950 और 51 के दौरान इसी क्षेत्र में अर्थात तेलंगाना के क्षेत्र में कम्युनिस्ट और स्थानीय जमींदारों के बीच में गृहयुद्ध छिड़ा हुआ था। माना जाता है कि इस दौरान कम्युनिस्टों ने सशस्त्र सशस्त्र आंदोलन या सशस्त्र विद्रोह के माध्यम से लगभग 3000 गांव के 10 लाख से भी अधिक जमीनों का सोवियतीकरण कर दिया गया था। अब विनोबा भावे जी ने निश्चित किया कि वो तेलंगाना के इन्हीं क्षेत्रों का दौरा करेंगे और लोगों से शांति का अपील करेंगे। 1951 में उन्होंने हैदराबाद और हैदराबाद के तेलंगाना के इसी कम्युनिस्ट क्षेत्र का दौरा प्रारंभ किया। 18 अप्रैल 1951 को वो कम्युनिस्ट के मुख्य सकेंद्र नलगोंडा डिस्ट्रिक्ट पहुंचे। यहाँ वो पंचपौली में ठहरे थे। माना जाता है कि पंचपौली गांव में 700 भूमिहीन परिवार थे जिनके पास कोई भूमि नहीं थी। उन सभी ने विनोबा जी के सामने एक प्रस्ताव रखा कि वो सरकार से मांग करे कि 80 एकड़ से अधिक जो है भूमि उन्हें दिया जाए। तब विनोबा भावे जी ने विनोबा भावे जी ने एक रास्ता निकाला। उन्होंने कहा कि अगर सरकार के पास इसका समाधान ना हो तो क्या ये लोगों के माध्यम से इसे समाधान किया जा सकता है। तो माना जाता है कि स्थानीय जमींदार रामचंद्र रेड्डी के द्वारा तत्कालीन समय में 100 एकड़ जमीन जो है इन्हीं भूमिहीन परिवारों को सौंप दिया गया था और इस प्रकार शुरू हुआ भूमिदान की भूमिदान BHUDAAN या भूमिदान आंदोलन प्रारंभ हो गया। चलिए 1950 से 1960 के दौरान विनोबा भावे जी के द्वारा लगभग 25,000 किलोमीटर का दौरा किया गया था, जहां 7 लाख से भी अधिक भूस्वामियों के द्वारा 8 मिलियन एकड़ जो है भूमि दान में भी दिया गया था। तो चलिए उन्नीस सौ बावन के आसपास जो है भूमिदान का स्वरूप जो है ग्राम दान में बदल गया था। तो ये तो थी SARVAODaya YOJNA और BHUDAAN ANDOLAN. अब बात करेंगे कि विनोबा भावे जी का झारखंड के साथ संबंधों पर भी चर्चा कर लेते हैं। विनोबा भावे जी के स्मृति में झारखंड के हजारीबाग में उन्नीस सौ बिरानवे उन्नीस सौ बिरानवे में विनोबा भावे यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई है और इसके अंतर्गत कई शाखाएं और कॉलेजेस आज कार्यरत है। उन्हीं में से एक कॉलेजेस का मैं भी छात्र रह चुका हूँ। तो चलिए ऐसे ही महत्वपूर्ण सूचनाओं के लिए हमारे साथ जुड़ना ना भूलें EAGLE IAS the study zone में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।